जय सेवा जय गोंडवाना सगा जनो, सभी गोंडवाना वासियों का Gondwana Gondi language चैनल पर स्वागत है। सगा जनो, आज हम पाठ नौ अध्याय नवा पढ़ेंगे। इससे पहले हम एक से आठ तक के पढ़े हैं और गोंडी हिस्ट्री के बारे में पढ़े हैं। तो सगा जनो, आपने अभी तक के वो वीडियो नहीं देखे होंगे तो एक बार वो वीडियो को चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो को ज़रूर वॉच करना चाहिए। सगा जनो, आप जितना ज़्यादा वीडियो को शेयर करोगे उतना ज़्यादा लाभ आपको भी मिलेगा और मुझे भी मिलेगा। सगा जनो, इससे पहले मैंने टेलीग्राम चैनल और फेसबुक व्हाट्सएप पर ढेर सारे पोस्ट अपलोड किया हूँ। तो सगा जनो, वो वीडियो वो पोस्ट को भी आप लोग ज़रूर एक बार देख लेना चाहिए और उसका वाला लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। तो सगा जनो, आज हम names of verbs in Gondi यानी गोंडी में क्रियापदों के नाम, तो इसे मैं गोंडी में पढ़कर दिखाता हूँ। गोंडी ते क्रियाबेतनांग परोल्क। तो सगा जनो, हम अब पढ़ते हैं गोंडी में क्रियापदों के नाम और कुछ सेंटेंसेस को पढ़ते हैं। तो सगा जनो, चलिए स्टार्ट करते हैं अभी। सादो रूप का मतलब होता है साधारण रूप, सिर रूप का मतलब होता है मूल धातु और ये इंग्लिश। तो यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ। अड़ाना अड़ाना का मतलब होता है रोना, अड़ा यानी रो, इंग्लिश टू क्राई। तिंदाना का मतलब होता है खाना, तीन का मतलब होता है खा, टू ईट का मतलब होता है खाना है। उंडाना का मतलब होता है पीना, उनका मतलब पी और इधर टू ड्रिंक। वड़काना का मतलब बोलना, वड़का मतलब बोल, टू स्पीक। मियाना का मतलब चरना, मिये का मतलब चर, इंग्लिश में टू ग्रेज। पुरिताना का मतलब उड़ना, पुरिया का मतलब उड़, इंग्लिश में टू फ्लाई। अक्काना का मतलब जोड़ना, अक्का का मतलब जोड़, इंग्लिश में टू जॉइन। अक्साना का मतलब मिलाना, अक्सा का मतलब मिला, इंग्लिश में टू मीट। अट्टाना का मतलब पकाना, अट्टा मतलब पका, इंग्लिश में टू कुक। अरसाना का मतलब कसना, अरसा का मतलब कस, इंग्लिश में टू टाइटन। अंडाना का मतलब साफ होना, अंडा मतलब साफ हो, इंग्लिश में टू क्लीन। अराना का मतलब गिरना, अर्रा का मतलब गिर, इंग्लिश में टू लिफ्ट। असाना मतलब खरीदना, असा मीन्स खरीद, इंग्लिश में टू बाय। अराना का मतलब ठंडा होना, आरा मतलब ठंडा हो। आयाना का मतलब होना, आम का मतलब हो, इंग्लिश में टू बिकम। अद्दाना का मतलब बोना, अद्दा मतलब बो, इंग्लिश में टू सो। अमगाना का मतलब भीगना, अमगा मतलब भीग, इंग्लिश में टू वेट। अदमीना का मतलब दबाना, अदमा का मतलब दबा, इंग्लिश में टू सप्रेस। अगोसाना का मतलब रोकना, अगोसा मतलब रोक, इंग्लिश में टू स्टॉप। सगाजन एक नया एक और शब्द है पोसाना। पोसाना का मतलब रोकना, पोसा मतलब रोक, एंड इंग्लिश में टू स्टॉप। अवकीना का मतलब खवलना, अवका का मतलब खवल, इंग्लिश में टू बार्क। सगाजनों, अब हम इंग्लिश सेंटेंसेस के बारे में पढ़ते हैं, वो भी मैंने आपको ग्रामेटिकली बताया हूँ।
सगाजनों अभी देखिए जैसे उंदी वचन यानी सिंगुलर, वेल्ले वचन यानी अनेक वचन। तो सगाजनों जैसे फर्स्ट पर्सन के लिए जैसे मंतोना दिया है यहाँ पे, और अनेक वचन में फर्स्ट पर्सन के लिए मंतोरम दिया है। तो इसी से रिलेटेड पढ़ते अभी हम। सगाजनों Gondi भाषा में हर सर्वनाम के अनुसार हर क्रियापद चेंज होता है। तो जैसे अभी हम पढ़ते हैं अना मंतोना यानी मैं हूँ, आमोट मंतोरम यानी हम हैं, इम्मा मंतोनी यानी तू है, इम्माट मंतोरिट यानी तू तुम हो या तुम है, एर मंतोर यानी यह है, एर्क मंतोर एर्क मंतोर यानी ये है, और मंतोर यानी वह है, और्क मंतोर यानी वे है, अद मंता यानी वह है, अवमंतांग यानी वे है। अ और यू ये हमेशा फेमिनाइन वर्ड्स है। ईद मनता यानी यह है, यू मनतांग यानी यह है, यह ये है, हाथ मनता यानी वह है। सगाजनों अभी देखते हैं हम हेल्पिंग वर्ब्स। हेल्पिंग वर्ब्स में हमारे मंतोना, मंदोना, आंदोना, एंदोना। सगाजनों इंग्लिश Gondi भाषा में हर वाक्य के अनुसार क्रियापद चेंज होता है। तो उसी प्रकार मंतोना यह हम प्रेजेंट टेंस में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि अना मंतोना यानी मैं हूँ, ठीक है। अगर हमारे को पास्ट टेंस में बोलना है तो अना मत्तोना यानी मैं था, इस तरह से बोलेंगे। तो सगाजनों हम प्रेजेंट टेंस में मंतोना का उपयोग करते हैं हेल्पिंग वर्ब्स में। तो सगाजनों ये भी मंतोना दो वर्ड्स यानी मन प्लस तोना यानी मन प्लस तोना, तो यानी दो शब्दों से बनता है। मन का मन ही हमारी मूल धातु है और तोना है यह हमारा मूल क्रियापद यानी सॉरी हेल्पिंग वर्ब्स है। जैसे हमारा मन मुख्य क्रियापद, तोना यानी सहायक क्रियापद, यानी मन प्लस तोना जोड़ेंगे तो हम हमारा हो जाएगा मनतोना। तो मन हमारा मूल धातु है, मन का मतलब होता है र या हु यानी है। तो सगाजनों हम जैसे हर कर्ता के अनुसार तोना, तोनी, तोरम इस तरह से मुख्य क्रियापद के बाद एक हेल्पिंग क्रियापद जोड़ते हैं। तो सगाजन अभी डिटेल्स में देखते हैं। जैसे अभी मैं एक सेंटेंस बोलता हूँ, अना Gondi लंबेज वड़की तोना। अभी यहाँ पर देखिए अना Gondi लंबेज वड़की तोना, यहाँ पे मैंने डिटेल्स में बताया हूँ। जैसे भी वड़का, वड़का यह हमारा मूल धातु है। अभी यहाँ पे जिस भी यानी जो भी शब्द में हमारा का लगता है, का का प्रत्यय लगता है, तो का का हम लोप करके उसके बाद में हम की लगाते हैं, ठीक है। तो इस इस का को हम हटा देंगे, उसके बाद में हम की लेंगे, ठीक है, वड़की, फिर प्लस मन है यहाँ पर, तो ये इस मन को हम हटा देते हैं, उसके बाद में हम तोना लगाते हैं, मन तोना, तो ये हम तो यह हमारा तोना, ठीक है। तो यह पूरा वर्ड्स बन जाएगा अभी वड़की तोना, जो हमने अंडरलाइन की है, जैसे वड़ की तोना, ठीक है, इस प्रकार से। तो हमारा हो जाएगा अभी वड़की तोना। तो इस प्रकार से अना गोंडी लंबेज वड़की तोना। तो सगा जनो हमारा हो जाएगा अभी अना गोंडी लंबेज वड़की तोना, ये हमारा पूरा सेंटेंस बन गया अभी। तो अभी हमारा वड़की क्या है, एक मुख्य क्रियापद है, उसके बाद में तोना एक क्या है हमारा, एक सहायक क्रियापद है। तो सगा जनो गोंडी में, सॉरी इंग्लिश में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, उसके बाद वर्ब आता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। तो Gondi language में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है, उसके बाद main verbs plus helping verbs, इस तरह से हमारा सेंटेंस बनता है। Subject plus object plus main verb plus helping verb. जैसे अना प्लस गोंडी लंबेज, अना हमारा सब्जेक्ट है, प्लस उसके बाद गोंडी लंबेज हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट यानी कर्म प्लस वड़की तोना यानी वड़की प्लस तोना। तो इस पर इस तरह से हमारा main verb main verb plus helping helping verb बनता है। जैसे अभी इसका अर्थ हो जाएगा मैं गोंडी भाषा बोलता या बोलती हूँ। अना का मतलब मैं, अना या नना का मतलब मैं, गोंडी लंबेज यानी गोंडी भाषा, वड़की तोना यानी बोलता या बोलती हूँ। इंग्लिश में I speak Gondi language. तो सगाजनों इस तरह से आपको छोटे छोटे सेंटेंस बनाना है। तो ऊपर में मैंने कुछ शब्दों को बताया हूँ, तो आपको उसी का इसी का सहारा लेकर वो छोटे छोटे वाक्य बनाना है। तो सगाजनों नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं अभी। अना या नना हरवा कोटते मंदा तोना, यानी मैं हड़प्पा में रहता हूँ। हरवाकोट का मतलब होता है हड़प्पा, ते का मतलब होता है मैं, मंदा तोना का मतलब होता है रहता हूँ। अभी सगाजनों यहाँ पर देखिए मंदा प्लस तोना, ठीक है, मंदा प्लस तोना, तो यहाँ पर देखिए मन तोना है, मन प्लस तोना, तो हम जो है मन नहीं लेते हैं, मन को हम लोप करते हैं, फिर उसके बाद में जो लास्ट वाला प्रत्यय जोड़ते, दो अक्षरों का प्रत्यय रहता है उसे लेते हैं, तोना, मंदा प्लस तोना। तो इस तरह से मैं हड़प्पा में रहता हूँ, इस तरह से I live in Harwakot यानी हड़प्पा।
बती इम्मा गोंडी लंबेज वड़की तोनी, क्या आप गोंडी भाषा बोलते हो या बोलते हैं? तो सगा जनो हमने सबसे पहले एक प्रश्नार्थक शब्द लिया है, बती यानी प्रश्नार्थक शब्द है। फिर उसके बाद इम्मा यानी सब्जेक्ट लिया है, उसके बाद गोंडी, गोंडी लंबेज यानी गोंडी भाषा यानी ऑब्जेक्ट लिया है, फिर उसके बाद मेन वर्ब्स यानी मुख्य क्रियापद और सहायक क्रियापद लिया है। तो हमारा फिर हो जाएगा वड़का प्लस तोनी, ठीक है। ये का का हमने लोप कर दिया है, उसके बदले में हमने की लिया है, फिर बाद में तोनी लिया है, तो वड़का तोनी। क्या आप गोंडी भाषा बोलते हो या बोलते हो? तो इंग्लिश में देखते हैं, do you speak Gondi language. Next sentence देखते हैं, इंगो अना अपिंदा तिंदा तोना। सगा जो यहाँ पर मैंने yes I speak Gondi language इस तरह से होना चाहिए था, मैंने यहाँ पे सेंटेंस चेंज कर दिया। इंगो का मतलब होता है हाँ, अना का मतलब मैं, अपिंदा का मतलब होता है सेब, तिंदा तोना का मतलब होता है खाता हूँ, यानी मैं, सॉरी हाँ मैं सेब खाता हूँ। तिंदा प्लस मन प्लस तोना, तिंदा यह हमारी मुख्य धातु है, मुख्य क्रियापद है, और उसके बाद में हम हेल्पिंग वर्ब लिया है मन प्लस तोना, तो हम मन को हम लोप करते हैं, उसके बाद में तोना जोड़ दिया यहाँ पे, तो हमारा मुख्य क्रियापद और सहायक क्रियापद बनकर हमारा एक क्रियापद मुख्य क्रियापद बन जाता है यहाँ पर, जैसे तिंदा तोना यानी तिंदा प्लस तोना, इस तरह से। हाँ मैं सेब खाता हूँ, तो इंग्लिश में yes I eat the apple. सगा जनो अभी नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, अदु या इदु जरोसा गोंडी वड़कीता। इसमें दो सेंटेंस बनते हैं, अदु जरोसा गोंडी वड़कीता, इदु जरोसा गोंडी वड़कीता। तो अदु का मतलब वह, इदु का मतलब यह, यहाँ पर मैंने यह नहीं लिखा हूँ, आप समझ लेना। तो सगा जनो अभी देखते हैं यहाँ पे वड़का प्लस मन मनता, ठीक है, वड़का प्लस मन प्लस ता, तो अभी हमने का का लोप कर दिया है, उसके बदले में की ली है, फिर बाद में मन को हटा देते हैं, फिर बाद में ता लेते हैं, यानी वो हो जाएगा वड़की ता, इस तरह से। तो वह गोंडी भाषा, वह थोड़ा, वह थोड़ी गोंडी भाषा बोलती है, इस तरह से। She speaks a little Gondi. Next sentence, ओर या एर गोंडी हिल्ले या सिल्ले वड़की तोर। इसमें भी दो सेंटेंस बनते हैं, ओर यानी वह, एर यानी यह, ठीक है। हिल्ले का मतलब भी नहीं होता है, सिल्ले का मतलब भी नहीं होता है। वड़की तोर यानी बोलता है। जैसे अभी देखिए यहाँ पे वड़का प्लस की, सॉरी वड़का प्लस मन प्लस तोर, यानी वड़का का का हमने लोप कर दिया, उसके बदले में की लिया है, फिर बाद में तोर लिया है, तो ये हो जाएगा हमारा वड़की तोर। तो यानी वह गोंडी वह गोंडी नहीं बोलता है, इस तरह से he doesn't speak Gondi. Next sentence work या ऑर्क गोंडी लंबेज वड़की तोर्क, यानी वड़का या वड़की प्लस मन प्लस तोर्क, यानी मंतोर्क। मंतोर्क का मतलब है है। यह अनेक वचन हेल्पिंग वर्ब्स वर्ब्स है। अभी हमारा सेंटेंस बन जाएगा वे गोंडी भाषा बोलते हैं, they speak Gondi. Next sentence Jamal Hindi वड़की तोर। यहाँ पर भी देखिए अभी थर्ड पर्सन के लिए सेंटेंस है वड़का प्लस मन प्लस तोर, का का हमने लोप कर दिया, उसके बाद में की लिया है, फिर मन को छोड़ दिया, फिर उसके बाद में तोर लिया है, तो ये हमारा बन जाएगा वड़की तोर। इस तरह से जमाल हिंदी बोलता है, जमाल स्पीक्स हिंदी। यह अनेक वचनी क्रिया अनेक वचनी अभी सेंटेंस है। आमोट मराठी वड़किन तोरम, आमोट मराठी वड़की तोरम, हम मराठी बोलते हैं। वड़का या की प्लस मन प्लस तोरम, तो ये हमारा वड़का का का हमने लोप कर दिया, उसके बाद में की लिया है, मन को छोड़ दिया, उसके बाद में तोरम लिया है, तो हमारा सहायकारी क्रियापद है मंतोरम, तो हमारा फिर पूरा क्रियापद हो जाएगा वड़की तोरम। तो इस तरह से यानी हम मराठी बोलते हैं, वी स्पीक मराठी। औ या यू येर उंडा तांग। अभी यहाँ पर देखिए उंडा का मतलब होता है पीना और उंडाना का मतलब होता है पीना, ठीक है ना, यहाँ पे नहीं लेते हम, ये हमारा मूल धातु है। जब हम कोई भी सेंटेंस को बनाना बनाने का रहा तो हम मूल धातु को लेते हैं, फिर उसके बाद में सहायक क्रियापद लगाते हैं। जैसे अभी यहाँ पर देखिए उंडा प्लस मन प्लस तांग, तो अभी हमने मन को छोड़ दिया, उसके बाद में तांग लिया है, ठीक है, तो यह हो जाएगा हमारा उंडा तांग। इस तरह से यानी औ का मतलब वे, यू का मतलब ये, यानी वे पानी पीती है, वे पानी पीती है, यू यानी ये, ये पानी पीती है, यानी यह पूरा महिलाओं के लिए सेंटेंस है। यर का मतलब पानी होता है, उंडा तांग का मतलब होता है पीती है।
इंग्लिश में they drink water. Next sentence, होर या हिद या हाद जेवून या जावटी या जावनमाळ तिंदातोर, यानी यह खाना खाता है। अभी खाना का मतलब होता है जावटी या जावनमाळ या जेवून, ठीक है। तिंदातोर का मतलब होता है खाता है। अभी यहाँ पर देखिए तिंदा हमारा मूल धातु है। फिर उसके बाद में हम मंतोर लेते हैं तो मन मन को हम मन को हम नहीं लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में जो लास्ट वाला जो प्रत्यय है उनको लेते हैं, जैसे तोर है अभी यहाँ पे, तो हमारा शब्द बन जाएगा मंदा सॉरी तिंदा तोर, ठीक इस तरह से। तो होर या हिद या हाथ का मतलब होता है यह, यानी यह खाना खाता है, it eats food, इस तरह से। तो सगाजनों आपको वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर प्रस्तुत करें। सगाजनों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करिए। अगर सगाजनों आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो वीडियो को डिसलाइक करें। डिसलाइक करने का रीज़न कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। तो सगाजनों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय सेवा, जय गोंडवाना।